Hello everyone, my name is Chandan Singh. So guys, जो लोग TENSE जानते हैं उनके लिए ही ये सीरीज मैं अभी चला रहा हूँ और ये टाइम एंड TENSE का fill in the blanks है। इस तरीके से अलग-अलग टॉपिक पे fill in the blanks आते रहेंगे, चाहे वो नाउन हो, प्रोनाउन हो, जो भी हो। फिलहाल मैं टाइम एंड TENSE की सीरीज को चला रहा हूँ। तो देखते हैं, अ, यहाँ पर जो सबसे पहला है वो लिखा है कि I dash in Noida since 1993। यहाँ पर एक है हैव लिव्ड और एक है लिव्ड। तो अब क्या दोनों ही आपको गलत लग रहा होगा, आपको लग रहा होगा I have been होना चाहिए, बट इन दोनों में से आपको एक चूज करना है कि आई डैश इन नोएडा, तो I lived in Noida या I have lived in Noida, क्या होना चाहिए सोचिए। ठीक है, मैं आपको बताता हूं और समझाता हूं। यहां पर होगा I have lived, I have lived in Noida since 1993। क्यों होगा देखते हैं गाइस। गाइस आपको प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस TENSE तो आपको पता है कि आप ऐसे बोलते हैं कि I have been living in Noida since 1993, ये आपको बिल्कुल करेक्ट लगता है, ठीक है। लेकिन हमें प्रेजेंट परफेक्ट TENSE में, जो प्रेजेंट परफेक्ट TENSE है, इसमें भी प्रावधान मिला है इस तरह की चीजों को बोलने के लिए। अगर मुझे बोलना है कि मैं 1993 से नोएडा में रहता हूं या रह रहा हूं, हिंदी जो भी हो, अंग्रेजों की तरह अगर सोचे तो प्रेजेंट परफेक्ट कहता है कि आप ऐसे कर दीजिए, I have lived in Noida since 1993, और ये एकदम करेक्ट है। जैसे एग्जांपल देता हूं मैं आपको, अम, जैसे मैं बोलूं कि मैं आपको 6 साल से जानता हूं, मैं आपको जानता हूं, तो आप लोग ऐसे बनाएंगे शायद कि आई जानता हूं present indefinite, I know you 6 साल से, हो सकता है आप ऐसे बोले फॉर 6 ईयर्स। आप में से कई लोग ऐसे भी बना सकते हैं कि I know you, मैं आपको जानता हूं 6 साल से, से का मतलब तो फ्रॉम होता है, आप ऐसे भी सोच सकते हैं फ्रॉम 6 ईयर्स। ये दोनों ही सेंटेंसेस गलत हैं। करेक्ट क्या होगा कि I have known you for 6 years, ये है। तो देख रहे हैं यहां पर हैव लगाया, हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई, और ये दोनों गलत है। तो हमें ताते ती पर नहीं जाना है। प्रेजेंट परफेक्ट TENSE कहता है कि जिसके अंदर टाइम लगा हो, सुबह से, दोपहर से, 6 साल, 5 साल से, और उस समय से मैं आपको चित्र के माध्यम से समझाता हूं। देखिए, अगर एक पर्टिकुलर पॉइंट है और इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक अगर आप किसी को जानते हैं, आप रहते हैं, तो उसको आप प्रेजेंट परफेक्ट TENSE में आराम से बोल सकते हैं। ये प्रावधान दिया हुआ है। तो मैं अगर किसी को जानता हूं, मान लो कि मैं उसे 2010 से जानता हूं और ये यहाँ पर 2020 हो गया, you know, 2020 हो गया। तो मैं उसे कह सकता हूँ कि मैं भाई आपको 2010 से जानता हूँ तो आई हैव नोन यू बोलना होगा, I know you नहीं। तो उसी तरीके से अगर मैं बोलूँ कि मैं उन्नीस सौ तिरानवे से रहता हूँ तो ये रहा 1993। तो इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक, यानी कि मैं यहाँ पर रहता हूँ। हिंदी पे आप सोचेंगे कि रह रहा हूँ, रहता हूँ। अगर आप ये सोचेंगे कि मैं उन्नीस सौ तिरानवे से अब तक रहता आ रहा हूँ तो आपका दिमाग जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस पर, वो एकदम करेक्ट है। लेकिन प्रेजेंट परफेक्ट भी ये प्रावधान देता है, तो आप समझिए, तो आप ऐसे आराम से कह सकते हैं कि I have lived in Noida since 1993। एक और मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ, देखिए, हम्म, हाँ, जैसे कोई बोले कि मैं बीमार हूँ तो कैसे बोलता है? I am ill, ऐसे बोलता है ना। आपको बोलना है यार मैं पाँच दिनों से बीमार हूँ, अब आप क्या बोलेंगे? आप ऐसे बोलेंगे कि I am ill for पाँच दिनों से, फाइव डेज। अगर आप ऐसे बोलते हैं तो गलत है। कैसे होगा? I have been ill for five days. तो यहाँ पर वही बात है, हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म बीन है ये, वो ऐसा बीन नहीं कि मैं दो साल से रह रहा हूँ, वो वाला बीन नहीं है। आप यहाँ देख रहे हैं आई हैव नोन, हैव है, वर्ब की थर्ड फॉर्म नोन है, यहाँ भी हैव है और बी का थर्ड फॉर्म बीन है ये, बी मतलब होना, बीमार होना, जो होने का बी होता है ना उसका थर्ड फॉर्म है ये। तो I have been ill for five days, यानी कि मैं पाँच दिनों से बीमार हूँ। उसी तरीके से I have lived in Noida, यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे से अब तक मैं नोएडा में हूँ, ये हैव प्रेजेंट परफेक्ट दिखा रहा है कि अब तक मैं हूँ, नोएडा में रह रहा हूँ। खैर ये बहुत बड़ा लेक्चर है, इस पर आप, अ, डिटेल में कभी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पढ़ना तो आपके समझ में आएगा। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, जैसे किसी ने बोला कि आई, क्योंकि ये चीज़ें है ना जल्दी आपको दिखाई नहीं देती हैं, आई हैव फीवर, मुझे बुखार है। अगर आपको बोलना है कि मुझे पाँच दिनों से बुखार है, अब आप क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे कि आई हैव फीवर, आप ऐसे बोलेंगे ना आई हैव फीवर पाँच दिनों से, फॉर फाइव डेज, हम्म? या आप ऐसे बोलेंगे कि I have fever from five days. From तो खैर महा ही गलत है, मैं आपको बताता हूँ कैसे होगा, होश उड़ जाएंगे आपके। I have had fever for five days, ये करेक्ट है। देख रहे हैं, आई हैव हैड फीवर, यहाँ पर मैंने हैड लगा दिया। अब बंदा कंफ्यूज कि ये क्या है यार, एक मिनट जरा इसको मैं ऐसे कर दूं, हाँ आई हैव हैड फीवर, तो बंदा कंफ्यूज हो जाएगा कि हैड क्यों आ गया।
होता क्या है कि ये जो हैव आप देख रहे हैं, ये तो आपका प्रेजेंट परफेक्ट का ये टेंस का हेल्पिंग वर्ब है, ये तो होता ही होता है, आपको पता है ना, सब्जेक्ट के बाद हैव या हैज लगता है। उसके बाद क्या है, आपको थर्ड फॉर्म लगाना है। तो एक हैव होता है ना, जैसे मेरे पास एक कार है, आई हैव अ कार, तो वो जो हैव है उसका ये हैड है, उसका थर्ड फॉर्म है ये। तो I have had fever for 5 days. तो ये आई होप अगर समझ में आया तो ठीक, नहीं तो आप प्रेजेंट परफेक्ट का लेक्चर देखना, मैंने पढ़ाया है, उसमें मिल जाएगा। अगला देखते हैं गाइस। चलिए, तो हमारा पहला हो चुका है। दूसरा है had you not come here these people dash. अब डैश में है वुड हैव गॉन या वेंट, क्या होगा? सेंटेंस की शुरुआत हैड से है, had you not come here. अब आप सोचेंगे कि हैड क्या है, ये प्रेजेंट परफेक्ट वाला हैड है, क्या है ये, फिर एक कॉमा है, यानी कि दो दो सेंटेंसेस हैं, कैसे होगा? तो मैं आपको समझाता हूँ। Had you not come here, इसका मतलब कि अगर आप नहीं आए होते, these people would have gone, ये लोग जा चुके होते। अब मैं आपको समझाता हूँ गाइस। देखिए, आपको अब कंडीशनल सेंटेंस भी आना चाहिए। कंडीशनल सेंटेंस, कंडीशनल सेंटेंस में आपको पता है कंडीशनल जीरो होता है। मैं आपको लिख के दिखा दूं। आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं ना, पूरा ही देखिए, आप भागिए मत, क्योंकि मैं डिटेल में पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। कंडीशनल जीरो होता है, उसके बाद एक होता है कंडीशनल फर्स्ट, एक होता है कंडीशनल सेकंड और एक होता है कंडीशनल थर्ड। इतने सारे कंडीशनल होते हैं। तो मैं जीरो की बात नहीं कर रहा हूँ, फर्स्ट की भी नहीं, सेकंड की भी नहीं, मैं बात करूंगा कंडीशनल थर्ड की, क्योंकि क्वेश्चन थर्ड से आया है। कंडीशनल थर्ड का एक रूल है, पहले उस रूल को दिखाता हूँ। इसमें इफ लगता है, इफ के बाद सब्जेक्ट होता है, उसमें हैड होता है और जो वर्ब है वो थर्ड फॉर्म में रहता है, उसके बाद जो ऑब्जेक्ट है, ये दिखाता है कंडीशन को, ठीक है जी। उसके बाद एक कॉमा रहेगा, फिर सब्जेक्ट होगा, उसके बाद रहेगा वुड हैव, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। ये इसका स्ट्रक्चर हो गया। अब अगर मैं सेंटेंस बोलूं, कंडीशनल थर्ड हमेशा दिखाता है कि पास्ट में अगर ऐसा हुआ होता तो वैसा हो जाता, ये पास्ट के लिए। मैं बोलूं कि अगर कल मैंने उसे गले लगाया होता तो उसने मुझे चाटा मारा होता, तो मैं कैसे बोलूंगा कि if I, if I had hugged her comma she would have slapped me, बात है कल की, तो यस्टरडे, ठीक है जी। आप आराम से देखिए, यहाँ पर इफ भी दिखाई दे रहा है और हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म भी दिखाई दे रहा है। क्लियर हो गया स्ट्रक्चर। और शी वाले में यहाँ जो दूसरा सेंटेंस है इसमें वुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म दिखाई दे रहा है। ये होता है कंडीशनल थर्ड। अब एक और भी फॉर्मल स्टाइल है कि इफ ना बोल करके हम डायरेक्ट हैड बोल सकते हैं। एक, एक नया स्टाइल है जो पहले चलता था, अब नहीं चलता, बट कई बार एग्जाम में आते हैं। जैसे कि ऐसे बंदा बोलेगा कि had I, had I hugged her, Comma she would have slapped me. अब ये जो आप देख रहे हैं ना हैड आई हग्ड हर, एक मिनट जरा आई को कैपिटल कर दूं, हम्म, तो इस हैड का मतलब इफ हो गया। हैड आई हग्ड हर यानी कि if I had hugged her. इस पूरे हैड में ये पूरा इफ आई हैड छुपा हुआ है, मतलब आई तो इधर है ही, इफ और ये हैड पूरा छुपा हुआ है। कहने का मतलब है कि या तो आप इफ आई हैड करके बोलो या सीधा बोलो हैड आई। फर्क समझ में आ रहा है? जैसे अगर वो आया ना होता तो मैं क्या बोलूंगा, मैं इसको जरा मिटा दूं, मैं ऐसे बोलूंगा कि अगर वो आया ना होता, if he had not come, अगर वो आया ना होता तो मैं यहां से चला गया होता, I would have gone from here. Conditional third है, तो if he had not come को हम ऐसे बोल सकते हैं कि had he not come I would have gone from here. समझ में आया कुछ? तो जहां पर मैं इफ लगा रहा हूं तो इसमें इफ नहीं है, इसमें सीधा हैड को पहले कर देना है, बाकी सब्जेक्ट होगा। तो ये कंडीशनल थर्ड है, तो इसीलिए यहां पर वुड हैव का इस्तेमाल हुआ है। अब मैं आपको क्वेश्चन पे ले चलता हूं गाइस। अब क्वेश्चन को देखिए, देख रहे हैं had you not come here, इसका मतलब यूं समझिए कि if you had not come here these people, तो जो सेंटेंस दूसरा होगा उसमें वुड हैव लगता है ना, वुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो these people would have gone. Clear है? चलिए जी, ये हो गया, ये भी हो गया। तीसरा देखिए, शी डैश येट, अब fill in the blanks में है हैज नॉट कम, दूसरा है डिड नॉट कम। क्या होना चाहिए कि she has not come yet या she did not come yet? सोचिए सोचिए। हम्म, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। She has not come yet, has not आएगा। चलिए देखते हैं। देखिए गाइस, ये जो येट है, तो अब जो आप ग्रामर पढ़ेंगे, स्पोकन में कोई कुछ भी बोले, ग्रामर में रूल है कि इसको आप प्रेजेंट परफेक्ट के नेगेटिव में लगाएंगे। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के नेगेटिव में आपको इसको लगाना है। जैसे मैंने अब तक खाना नहीं खाया है, I have not eaten food, last में आपको येट लगा देना है, येट। तो ये देख रहे हैं प्रेजेंट परफेक्ट हो गया ना, आई हैव नॉट ईटन और लास्ट में येट लगाना है। नेगेटिव में वो भी प्रेजेंट परफेक्ट की, वो अब तक नहीं आई है, she has not come yet. Spoken में लोग ऐसे बोल देते हैं कि she did not come yet, but ये गलत है सेंटेंस, ये नहीं चलेगा। पर तो ये छोटा ऐसे ही समझना है कि आपको बस प्रेजेंट परफेक्ट में इसको लगाना है, प्रेजेंट परफेक्ट के नेगेटिव में। ओके, मैंने अब तक कोई भी डॉक्यूमेंट रिसीव नहीं किया है, I have not received any document yet. उसने मुझे अब तक कोई भी मैसेज सेंड नहीं किया है, ही या she has not sent me any message yet. ठीक है, आगे देखते हैं।
चलिए ये भी हो गया। अब है Mother Teresa dash to help the helpless. अब dash to help, use to help या हैड यूज टू हेल्प, क्या होना चाहिए? तो कॉमन है, समझ में आ ही गया होगा कि यूज्ड होना चाहिए। Mother Teresa use to help the helpless, यानी कि मदर टेरेसा जो हेल्पलेस थे, जो लाचार थे, उनकी हेल्प किया करती थी। फिर भी मैं आपको समझाता हूं। देखिए यूज टू का मतलब है कि कोई काम किया करता था कोई। जैसे मैं बोलूँ कि I use to play cricket, cricket, I use to play cricket. तो यूज टू से पता चल गया कि मैं ऐसा किया करता था, इस काम को किया करता था। ठीक है, आप जानते हैं। कई बार आपको ऐसे भी यूज्ड टू, टू दिखाई देने वाला है, यानी कि एम होगा, इसमें लगा होगा यूज टू, या आर होगा यूज टू, या इज होगा यूज टू। अगर आपको ऐसा दिखाई दे तो आप दिमाग लगाइए और सोचिए कि आपको जो वर्ब है उसमें आपको I N G लगाना होगा। कैसे, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए अगर मैं बोलूँ कि I am used to play cricket, मान लो ऐसा कोई सेंटेंस है, तो या तो आप इसका एम हटा देंगे, आपको अजीब सा लगेगा ये क्या चक्कर है यार, एम नहीं होना चाहिए। तो अगर आपने एम हटा दिया तो ये हो गया पास्ट कि I use to play cricket, मैं क्रिकेट खेला करता था। लेकिन अगर एम लगा है तो फिर आपको यूँ समझना है कि एम सही है, एम नहीं हटाना है। इस एम का मतलब है कि प्रेजेंट में मैं क्रिकेट खेलने का आदी हूँ, यानी कि मेरी आदत है, आपको ऐसा समझना है। यहाँ ये जो यूज्ड टू है ये आदि को दिखाता है, आपके हैबिट को, कि अब मैं एकदम यूज टू हो गया हूँ, कहते हैं ना यूज टू हो गया हूँ, यानी कि अब इसका आदी हो गया हूँ, अब मुझे एकदम आसान हो गया मेरे लिए, आदत से हो गई है। ऐसे चीज़ों में आपको क्या करना है, ये प्ले नहीं होना चाहिए, प्लेइंग होना चाहिए। I am used to playing cricket, used to मैं आदी हूँ किस चीज़ का, क्रिकेट खेलने का। आपको जिरंड में दिखाना है। जैसे she is used to, अब मैं कुकिंग लिखना है मुझे, खाना पकाने का है, तो she is used to cooking. अगर आपने कुक फूड कर दिया तो गलत हो जाएगा। आपको क्या करना है कि she is used to, मैंने कुक की स्पेलिंग गलत लिख दी थी, she is used to cooking food, आपको ऐसे बोलना है। तो अगर इज आर एम आपको दिखाई देता है तो यूज्ड टू के बाद यहाँ पर वर्ब में I N G आएगा। ठीक है जी, चलिए समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं। और कई जगह आपको पता है ना कि वुड का भी इस्तेमाल होता है, जैसे कि I would play in the park, इसका मतलब पार्क में खेला करता था। यूज टी की जगह, यूज टू की जगह ये यूज होता है, बट थोड़ा सा डिफरेंस है, वो हम कभी बाद में करेंगे। आगे देखते हैं गाइस।
चलिए लास्ट है, दे विल प्ले क्रिकेट, वो क्रिकेट खेलेंगे, if the principal dash them, principal allows them या अलाउड देम, क्या होना चाहिए, अलाउज या अलाउड? समझ ही गए होंगे, अलाउज होना चाहिए। क्यों होना चाहिए समझाता हूं आपको। देखिए इसके लिए आपको आना चाहिए कंडीशनल फर्स्ट। कंडीशनल फर्स्ट क्या होता है कि हम प्रेजेंट में खड़े और फ्यूचर की बात करते हैं। अगर मैं बोलूँ कि यार अगर वो, अ, यहाँ आएगी तो मैं उससे बात करूंगा, अगर, अगर वो यहाँ आएगी तो मैं उससे बात, थोड़ी <laughs> स्पेलिंग में लिखना मुश्किल हो रहा है, उससे बात करूंगा, मान लीजिए। तो फ्यूचर की बात है, दोनों ही फ्यूचर में है ना, प्रेजेंट मतलब दोनों फ्यूचर इंडेफिनिट के अंदर है और हम प्रेजेंट में खड़े होकर ऐसा बोल रहे हैं। तो इसके लिए रूल है कि जो पहला पार्ट है अगर वाला जो है, इसको आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट में दिखाना है। तो अगर वो यहाँ आएगी, if she comes here comma, मैं उससे बात करूंगा, I will talk to her, यानी कि जो पहला पार्ट है, जो इफ वाला पार्ट है, उसको आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट में दिखाना है। तो इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं कि I will talk to her if she comes here. अगर आप इफ से उठाएंगे तो फिर आपको एक कॉमा दे करके दूसरा सेंटेंस शुरू करना होगा, यू नो, ये कंडीशन वाला हो गया और ये रिजल्ट वाला हो गया। लेकिन अगर आप डायरेक्ट रिजल्ट को दिखाएंगे कि I will talk to her, मैं उससे बात करूंगा, इफ शी कम्स हियर, तो कॉमा नहीं लगाना है। तो ये समझ में आ रहा है ना, प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो अब मैं आपको क्वेश्चन पे ले चलता हूं गाइस। देखिए तो दे विल प्ले क्रिकेट, ये रिजल्ट है और ये इफ का कंडीशन है। तो इफ द प्रिंसिपल, तो इफ वाला प्रेजेंट इंडेफिनिट में होना चाहिए, तो अलाउज आ गया ना, इफ द प्रिंसिपल अलाउज। तो बस यही था दोस्तों, आई होप कि आपके समझ में आ गया होगा। पहले वाले में हमने हैव लिव्ड लगाया, दूसरे वाले में हमने वुड हैव गॉन लगाया, तीसरे वाले में हैज नॉट कम, चौथे वाले में यूज्ड और लास्ट वाले में अलाउज। तो अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फ्रेंड्स। चलिए थैंक यू गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.